राम राम आपके चोट कहां लग गई नोजी पे आपको नास था अच्छा लगा टेस्टी टेस्टी लगा आप सब ठीक होंगे हम भी ठीक है स्वस्थ होंगे तो इस वह उठें जो भी हमारा सारा काम होता है किलीनिंग का वो सब कर लिया हमने और कप्लों का धीर आप देख सकते हो कितने कप्ले हो रहे थे वो कर लिया हो सूख भी गए और अभी गए और अभी सिर्फ साड़े नोग बज़े है तो अब हम लेंच की तियारी कर रहे हैं सब उसके बाद अब लेंच में हम उड़त की दाल बना रहा है तो चलो चलते है यहां पर चीले बनाने के लिए हमने चार-पाच चमच बेशन लिया है और इदर डाल रखी यह दाल भी बन गई थी हमारी और हमने हिसके लिए बारिक टामाडर काट लिया कडि पत और हरा दनिया और उस साइड हमने दाल की वितायारी कर दी फ्राय करने के लिए उसमें भी टमाटर हरी मिर्च काड़ दी और यहां पर हमने इसमें हिंग नमक खल्दी थोड़ इसे बिल्कुल मिर्च डाल लिए और जीरा अजवाइन और यह सब चीछ चाल कर और पिसा हुआ दनिया भी डाला और इसमें मिक्स कर लेंगे और मिक्स कर के फिर इसमें पानी ऐड़ करेंगे थोड़ा थोड़ा उसके बाद हम अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे आपके चोट कहा लग गया नोजी पे अपना ना कून मान लिया इसमें अच्छा ठीक है अब आप क्या करोगी डांस करोगे अच्छा करके दिखाओ डांस करके दिखाओ संबू वाला यह हर हर संबू ही सुनता है बस चलो आपके लिए मैं नास्ता ला रही हूं हम बहुत अच्छा टेश्टी नास्ता बनाया है है हाँ बहुत टेश्टी हाँ भूक लग गई अभी लाइब मैं आपके लिए मिनायक को बहुत तेश्टी भूक लग रही है सुबह सिर्फ अपने चाय और नमकीन बिस्किट या चने वगईरा ही खाये थे तो हम यहाँ पर साथ साथ खाने की भी तैयारी कर रहे है तो यहाँ पर दाल भी हो गई है और इधर हम इतने दाल फ्राइ कर लेते हैं और उस पर पेस्ट डाल दिया हमने और इसे फैला दिया अची तरह से वैसे आप सब पर आते होंगे यह बेशन के चीले बनाने लेकिन हम दिखा रहे हैं बस और आज व्लोग में बस ज़्यादा कुछ नहीं दिखा पाएंगे क्योंकि बस हमें कहीं कुछ काम है इस वज़े बहुत अच्छी तरह से और यहां पर दूसरी साइट पर हम टेल डाल देंगे तो वह भी पख जाएगा और यहां पर बिनकुल तयार है और बिनायक आगए हमारे पास मैं आपके लिए चीजी बनाओं मैं देखो आप देखो मैंने आपके लिए बनाया है तूट गिया है थोड़ा सा थंडा हो जाने तो जब ला रही हूं चलो बैड़ पे चलो यहां पर बिनक को बिल्कुल सबर नहीं हो रहा था तो हमने फिर एक और बनाया और उसके बाद फिर उसे लेके गए उसे खिला रहे हम यहां पर अच्छा लगा टेस्टी टेस्टी लगा मैं पेते को लोग ममे ममे हाँ बेटा है चाही गिर गई अच्छे विनायक ने बहुत खुस होकर खाया और जब बच्चे खुस होकर खाते हैं हम कुछ चीज बनाते हैं तो बहुत अच्छा लगता है बहुत खुसी मिलती है और आप कमेंट करना आपके बच्चों को क्या पसंद है और आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना श